दोस्तों नमस्कार, मैं आपका दोस्त MANOJ KUMAR MISHRA, एक फिलोसोफर और एस्ट्रोलॉजर में आप सभी लोगों का अपने YouTube channel ASTRO AAURA WORLD में हार्दिक स्वागत करता हूं और आप सभी लोगों से ये रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आप लोग अभी मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। आज जो टॉपिक मैं आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूं वो क्या है, शनि का वक्री होना, हर लग्न पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा। और आज हम लोग चर्चा करेंगे मिथुन लग्न पर, मिथुन लग्न वालों पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा। तो देखिए, सबसे पहले तो आप ये समझिए कि शनि 30 जून को अपनी वक्री पोजीशन में आ रहे हैं। वक्री पोजीशन कहां हो रही है? उनकी अपनी ही कुंभ राशि में हो रही है। ये 25 डिग्री पर, ये पूर्व भाद्रपद नक्षत्र में इस समय गोचर कर रहे हैं और वहीं से ये अपनी वक्री पोजीशन में आ जाएंगे। राशि परिवर्तित नहीं कर रहे हैं, ये कुंभ राशि में ही रहेंगे, अपनी ही राशि में वक्री पोजीशन में। इसमें क्या होता है? इसमें यह होता है कि ग्रह की जो ऊर्जा है वो हम लोगों के समक्ष बहुत तेजी से प्रकट होती है। तो ये वो समय है कि जब आप अपने बड़े से बड़े काम को अगर अंजाम देना चाहते हैं तो आपके पास शनि की एक बहुत अच्छी मात्रा में मतलब ऊर्जा प्राप्त आपको होगी। तो सबसे पहले शनि क्या है उसको देखते हैं। देखिए, अगर आप देखते हो कि जो हमारे जीवन में दुख का कारण है वो क्या है? शनि। दुख है, पीड़ा है, संघर्ष है, ये है शनि के कारण। और अगर हम लोग देखते हैं कि हमारे कामों में अगर कोई देरी हो रही है तो देरी का कारण भी कौन सा माना जाता है? शनि। इसके अतिरिक्त शनि को हम लोग काल कहते हैं। काल मतलब समय, जिस समय हम लोग चल रहे हैं, तो काल की गणना भी किसके द्वारा की जाती है? शनि के द्वारा की जाती है। और अगर हम शनि को दूसरे रूप में देखते हैं तो ये न्यायाधीश है। न्यायाधीश किसका? जो भी हम कर्म करते हैं, जिस प्रकार का भी हम लोगों ने कर्म किया है, ये उसके अकॉर्डिंग ही हमें फल प्रदान करने वाला ग्रह है। दूसरी बात, अगर हम लोग बात करेंगे, अगर मान प्रतिष्ठा और पद की बात करते हैं तो शनि उच्च पद देने वाले हैं, बहुत अच्छा प्रसिद्धि देने वाला ग्रह भी माना जाता है। तो आज हम लोग चर्चा करेंगे मिथुन लग्न वालों के लिए। देखिए, शनि के दो घर हैं, एक तो आपका एट्थ हाउस और एक आपका नाइन्थ हाउस। तो इस समय हमारा जो शनि वक्री किस समय हो रहा है? कुंभ राशि में हो रहा है। तो क्या हमारे ऊपर इफेक्ट आएगा? तो सबसे पहला इफेक्ट तो ये आएगा कि जो भी अभी तक जितन, जिन लोगों के, जिन लोगों से आप लोग सलाह ले रहे हो, जो लोग आपके मंत्रिमंडल में, मंत्रिमंडल का मतलब क्या होता है, हर व्यक्ति का कोई ना कोई दोस्त होता है, कोई ना कोई सलाहकार होता है, किसी की वो बात मानता है या उसके मन में कोई बात होती है तो उससे वो अपने बारे में, अ, मतलब डिस्कशन करता है कि मैं इसमें क्या करूं। तो आप लोगों ने ये चीज देखी होगी कि ये 30 जून से पहले का जो समय चल रहा है, पूरी तरीके से आपने अपनी पूरी ऊर्जा लगा लगा के देख ली। अगर आपको किसी भी काम में सफलता नहीं मिल रही है तो आपने ये देख लिया कि जिन लोगों ने मुझे जैसी राय दी मैंने उसके अनुसार ही काम किया, लेकिन कार्य में सफलता प्राप्त नहीं हुई। तो सबसे पहले तो आपको ये समझना है कि आपके भाग्य में इस समय शनि चल रहे हैं और अब वक्री पोजीशन में क्या करेंगे, आपके भाग्य से जो आपको चीजें मिलनी है वो आपको मिलना शुरू हो जाएंगी, पहली बात। लेकिन इसके लिए करना क्या होगा, जिन सलाहकारों से आप इस समय घिरे हुए हो, मतलब जिन लोगों से सलाह आपने 30 जून से पहले ली है, जरा उसके ऊपर ध्यान दीजिए कि जो जो काम उन्होंने आपसे करने को कहे या जिस चीज के लिए आपने उनसे सलाह ली और आपको सफलता नहीं मिली, आप असफल हो गए, इसका मतलब क्या है कि इस समय नाइन्थ हाउस किसका होता है, गुरु का भी होता है, सलाहकार का भी होता है। इसका मतलब है कि अब हमें उन लोगों का साथ छोड़ देना होगा और अपने लिए एक नए सलाहकार या नए लोगों का निर्माण, मतलब एक नए गुरु की रचना। गुरु की रचना का मतलब यहां यह कहना चाह रहा हूं कि वो लोग जो आपको सही समय पर सही सलाह दें, आपको उन लोगों के संगत में जाना होगा, तब आपका भाग्य उदय होगा। तो ये जो टाइम है, ये जो आपका नवंबर तक का टाइम है, ये खुद को निरीक्षण करने का भी समय है। क्यों? क्योंकि जब शनि वक्री होते हैं तो एक बार वो ये जरूर व्यक्ति को बताते हैं कि देखो, आप ये तो कह देते हो कि मैं इस काम में सफल नहीं हुआ, लेकिन इसके पीछे आपने जो प्रयास किए उसको भी तो एक बार आप चेक करो, एक बार देखो कि आपके प्रयास करने में क्या कमी रह गई। तो जब आप इस चीज का अवलोकन करोगे थोड़ा सा पीछे जाकर कि मैंने जिन चीजों में सफलता प्राप्त करनी थी या मैं जो चाहता था अगर वो नहीं हो पा रहा है तो उसके पीछे क्या कारण है, हमसे क्या कमी रह गई, तो ये चीज आपको यहां पर सोचनी है, समझनी है। और आप जब इस चीज को देखोगे तो आपको ये बात पता चलेगी कि जिन लोगों ने आपको सलाह इस काम की दी वो कहीं ना कहीं ये जरूर चाहते थे कि आपका ये काम ना बने। तो इस तरीके के रिजल्ट्स में भी आप पहुंचोगे, लेकिन इसमें आपको ये समझना है कि किसी से भी हमें दुश्मनी नहीं करनी होती है। हमें ठीक है, हमें समझ में आ गया कि आपने जो हमें सलाह दी वो कहीं ना कहीं कुछ गलत मार्ग पे हमें जाने के लिए आपने हमें प्रेरित किया और हम अपने काम को नहीं कर पाए, कोई बात नहीं। अब आप उनको छोड़िए और अपने जीवन का नया गुरु बनाइए, नए सलाहकार बनाइए। इस तरीके का ये आपका समय रहेगा नवंबर तक का। सफलता आपको 101% मिलनी है, क्योंकि ऊर्जा किस प्रकार की है, ऊर्जा इस प्रकार की है कि जिस व्यक्ति ने आपको पीछे किया अब आप उसका साथ छोड़ दोगे। क्यों? क्योंकि ये भाग्य का शनि है, भाग्य के स्थान पर वक्री हो रहा है, ये एट्थ हाउस से भी जुड़ा हुआ है, मतलब आपको रिसर्च करने का पूरा समय देगा। जो मिथुन लग्न वाले स्टूडेंट इस समय किसी भी कारण से अपनी प्रतियोगी परीक्षाओं में उत्तीर्ण नहीं हो पाए हैं तो वो बिल्कुल नई स्ट्रेटेजी बनाएंगे, और अपने आप को आगे लेकर जाएंगे। तो ये सारी चीजें नाइन्थ हाउस से संबंधित जितने भी काम है, जैसे मान लीजिए आपकी, आपको कोई हायर स्टडी में जाना है, आपका ये द्वार खुलेगा। आपको कहीं घूमने जाना है, तीर्थ यात्राओं पर जाना है, ये समय आपके लिए बहुत उपयुक्त देखा जा रहा है। तो कुल मिलाकर अगर मैं ये कहता हूं कि मिथुन लग्न वालों के लिए जो ये भाग्य के स्थान में शनि का वक्री होना है, तो कहीं ना कहीं उनको भाग्य से लाभ दिलाने का काम करेगा। शर्त केवल इतनी है कि आपको अपने लिए, देखिए नाइन्थ हाउस हमारे गुरु का हाउस भी होता है, तो सलाहकारों का हाउस भी होता है, तो आप लोगों को कहीं ना कहीं ऐसे लोगों से जुड़ना है जो आपके अंदर पॉजिटिव ऊर्जा का संचार करें। तो इस तरीके से अगर आप आगे बढ़ोगे, आपका मार्गदर्शक, मार्गदर्शक अगर अच्छा होगा तो आपका मार्ग भी क्या होगा, सुगम होगा। तो ये चीज आपको थोड़ा कंसिडर करनी है। तो बाकी अगर मैं आपसे कहता हूं, ये समय जो आपका जाएगा नवंबर तक का, ये खुद को अवलोकन करने का समय है और तब आप देखिएगा कि आप किस तरीके से, किस स्पीड से अपने जीवन में आगे बढ़ते हैं। तो ये एक अच्छा गोचर आप लोगों के लिए सिद्ध होने वाला है। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, थैंक यू।